गाइस, आज हम आप लोगों को क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश के कुछ एक महत्वपूर्ण central idea बताऊंगा, साथ में यह भी बताऊंगा कि आपको Board Exam में central idea kaise लिख कर आना है। जैसा कि आपको मालूम है, हिंदी और इंग्लिश मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, हिंदी और इंग्लिश आपका लिटरेचर वाला सब्जेक्ट होता है, मतलब साहित्यिक सब्जेक्ट होता है। इसमें आप Board Exam में क्या लिख कर आते हो ये नहीं मतलब निकलता है, आप कैसे लिखते हो कॉपी पर, ये सबसे ज़्यादा मतलब निकलता है। क्योंकि कुछ एक स्टूडेंट होते हैं जो आपसे अच्छा लिखे रहेंगे, लेकिन उनका अगर प्रेजेंटेशन स्किल सही नहीं है, वो सही तरीके से नहीं लिखे हैं, तो एग्जामिनर उनको आपसे कम नंबर देगा। आप उनसे कम लिखना, लेकिन अगर आपका प्रेजेंटेशन स्किल सही है तो आपको एग्जामिनर उससे अच्छा नंबर देगा। हम आपको पिछले वीडियो में बता चुके हैं हिंदी में कैसे जीवन परिचय लिखा जाता है। आप में से बहुत से स्टूडेंट हमें लिखकर भेजे भी थे telegram पर कि जैसे मैं बताया था उसी तरह से आप लोग लिखकर भेजे थे, तो आप सभी लोग इसी तरह से प्रैक्टिस करते रहिएगा। आज हम आपको central idea बता रहा हूं कैसे लिखना है कॉपी पर central idea, ये मैं बताऊंगा। उसके बाद इंपॉर्टेंट central idea भी बताऊंगा। तो अब आपका काम क्या है, जो भी मैं central idea बता रहा हूं उन सभी central idea को जैसे मैं बता रहा हूं उसी प्रकार से, क्योंकि जैसे एग्जाम में लिखना वैसे ही आपको प्रैक्टिस करना है अभी से। देखिए कुछ लोग पूछते हैं कि सर कॉपी कैसे लिखते हैं। देखिए कॉपी कैसे लिखते हैं, इसमें दो तीन चीजें हैं, बता देंगे हम आपको। लेकिन कॉपी लिखते समय हर एक क्वेश्चन को लिखने की अलग-अलग कला होती है, वह आपको एक एक क्वेश्चन के जरिए हम, हम आपको बता रहे हैं। कल आपको मैं जीवन परिचय बता दिया हूं, अब हम आपको ये आज central idea बता रहा हूं। देखिए ध्यानपूर्वक समझिए, अगर आप central idea लिखने जा रहे हैं तो सबसे पहले दो चीजें ध्यान रखना जो मैं आपको जीवन परिचय में बताया था। पहला क्या है कि आपको central idea कभी बीच में से शुरू नहीं करना है। कोई भी आपका कॉपी का, मान लीजिए ये आपका कॉपी का पेज है, इस कॉपी के पेज पर कोई क्वेश्चन आप यहां तक करते आए और यहां पर ही आप क्वेश्चन नंबर डालकर central idea लिखने लगे आधे पेज से, ऐसा नहीं करना है आपको, हमेशा एक नए पेज से शुरू करना है। central idea को लिखते समय आपको नए पेज से शुरू करना है। नंबर एक बात, मैं उम्मीद करता हूं यह चीज आपको समझ में आई होगी। दूसरी बात, नए पेज से आपको central idea कैसे शुरू करना है मैं आपको बता रहा हूं। पहले आपको पेज एक बताएं, मान लेते हैं यह आपका एक नया पेज है जिसको आप लिए हो, यहां पर आपको central idea लिखना है। तो यहां पर सबसे ऊपर ऐसे कटा होता है ना, यहां से आपकी लाइनिंग शुरू होती है, ऐसे छोटा-छोटा लाइनिंग यहां से शुरू होती है। ऊपर आपका जो लाइनिंग कटा होता है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले यहां पर आप क्वेश्चन नंबर लिखेंगे, क्वेश्चन लिखेंगे, कौन सा क्वेश्चन है जिसका आप आंसर लिखने जा रहे हो, यहां पर लिख दोगे, ठीक है। उसके बाद यहां पर आप पोएम का नाम लिखोगे, क्योंकि आपके एग्जाम में तीन ऑप्शन होता है central idea का, उसमें से आपको एक लिखना होता है। तो आपको जो पोएम का लिखना होता है आपको central idea, उसका यहाँ पे नाम लिखोगे। यहाँ पर ध्यानपूर्वक समझना, यहाँ पर आप पोएम का नाम लिखोगे तो पोएम का नाम यहाँ तक हो जाएगा, हो जाएगा ना। अब नीचे यहाँ पर लिखोगे राइटर, राइटर का नाम लिखोगे, और राइटर कौन है ये लिख दोगे यहाँ पर, ठीक है।
दो चीज़ें हो गई। थोड़ा सा अगर आप ब्रिलियंट माइंड है, अगर आप स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं तो एक चीज़ और याद कर लेना कि वह पोएम कब राइटर लिखे थे। थोड़ा सा आपको गूगल करना पड़ेगा, अधिकांश बुक में भी दिया है कि जो पोएम का आप central idea लिखने जा रहे हो वह पोएम राइटर कब लिखे थे, जो राइटर हैं उस पोएम को कितने सन में लिखे थे, ये आप भी लिख लेना नीचे कि यह this poem written by writer का, राइटर का नाम यहाँ पर आप लिखे हो, साथ में सन इतना लिख देना, ईयर लिख देना इतना। अब उसके बाद यहाँ से जो आप central idea याद किए उसको लिखने स्टार्ट करना। जब एग्जामिनर आपकी कॉपी को देखेगा तो सबसे पहले उसके आपकी राइटिंग स्किल पर जाएगा कि देखो यहाँ पर आप लिखे हो क्वेश्चन नंबर, यहाँ पर पोएम का नाम और यहाँ पर राइटर, यानी कि जिस लाइन में आपको पोएम का नाम लिखना है उसके नीचे वाले लाइन में राइटर का नाम लिखना है। और यहाँ तक अगर आपका पोएम का नाम खत्म होता है तो इसी जगह नीचे से राइटर लिखना है, राइटर का नाम। अगर ऐसे लिखे हो तो एग्जामिनर सबसे पहले उसका ध्यान जाएगा आपकी राइटिंग स्किल पर कि यहाँ पर पोएम का नाम, नीचे राइटर का नाम, उसके दिमाग में बैठेगा हाँ लड़का का कुछ प्रिपरेशन है। नीचे क्या लिखे हो आप central idea में वह नहीं पढ़ेगा, वो नंबर देकर आगे बढ़ेगा, क्योंकि आप में से कुछ ही स्टूडेंट इस प्रकार से लिखे होंगे। सब लोग यहाँ पर सीधे क्वेश्चन नंबर, यहाँ पे central idea लिखने शुरू कर दिए होंगे, ऐसा सब लोग करेंगे, लेकिन आप में से कुछ ही स्टूडेंट इस प्रकार से करेंगे, वही स्टूडेंट को अच्छा नंबर देगा। कम लिखना, क्योंकि आप समझ लो यहाँ तक, यहाँ तक आपका चार पांच लाइन तो अपने आप खत्म हो जाएगा, नीचे जो बचेगा उसमें दो चार लाइन आप central idea लिख देना। कम लिखोगे, दूर दूर लिखना, सफाई से लिखना, राइटिंग बनाकर लिखना, निश्चित रूप से आपको एग्जामिनर अच्छा नंबर देगा। अब हम बात कर लेते हैं कौन कौन से central idea इंपॉर्टेंट है। वैसे मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा telegram पर, वहां पर मैं इसका पीडीएफ डाल दूंगा, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात, मैं एक दूसरा भी लिंक दे दूंगा, उसके जरिए भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो कौन कौन से central idea इंपॉर्टेंट है। हम आपको चार central idea दे रहा हूं। सबसे पहला central idea है the character of life, happy life. First central idea आपको तैयार करना है। और इस सभी central idea को चारों के चारों आपको कितने दिन का समय चाहिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, उसके बाद ही हम नया क्वेश्चन देंगे आपको याद करने के लिए। उतने दिन का आप टास्क समझकर चारों को चारों याद कर कर लिख कर मुझे telegram पर भेज देना। जैसे मैं बताया हूं, अगर कुछ गलती करोगे लिखने में तो मैं telegram पर ही आपको बता दूंगा, ठीक है। तो आप लोग सभी लोग लिख कर भेजना। सबसे पहला central idea इंपॉर्टेंट है जो the character of happy life, इनके राइटर कौन है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करो आप लोग। द ट्रू ब्यूटी, इनके राइटर कौन है ये भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। On the blindness, on his blindness है, इसको आपको तैयार करना है। और फिर ए लेमार्ट, ये चार central idea आपको तैयार करनी है। चार central idea तैयार कर लेना, निश्चित रूप से इसी में से आपके एग्जाम में कोई भी central idea है मिलेगा, आपको टेंशन फ्री हो जाना है। इसके बाद central idea का काम खत्म हो जाएगा। याद कर लो एक दो दिन के अंदर। उसके बाद नए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नए क्वेश्चन कैसे एग्जाम में लिखना है ये बताऊंगा, और उसको किस प्रकार से आपको कौन-कौन इंपॉर्टेंट है उसको मैं बताऊंगा, कौन तैयार करना है आपको। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद आप सभी को जो लोग डेली मेहनत कर रहे हैं, इसी तरह से आप लोग मेहनत करते रहिए। जल्द ही आपका Board Exam के लिए बहुत ही कम समय बचा है, जितना समय बचा है पूरा ताकत लगाकर तैयारी कीजिए, निश्चित रूप से आपके Board Exam में अच्छे परसेंटेज आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।